नमस्कार साथियों, जय हिंद, जय भारत। Hapur Defence Academy उत्तर प्रदेश में आप सभी का स्वागत है। देश के ऐसे समस्त युवा साथी, आप चाहे किसी भी राज्य से हो, कहीं से भी हो आप, मेल या फीमेल, सभी के लिए मैं जानकारी देने वाला हूं बच्चों, क्योंकि आपको जरूरत है, आपके भाई बहन कोई ना कोई जरूर तैयारी करेंगे। indian army में अग्निवीर के थ्रू आप क्लर्क कैसे बनते हैं, पूरी जानकारी आपको ए टू जेड यहां मिलने वाली है। प्यारे बच्चों, आइए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले मैं आप सभी से कहना चाहूंगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। देखिए साथियों, यहां हम अगर आर्मी क्लर्क की बात करें, ये तो आपको सभी को पता है कि सबसे बेहतरीन और शानदार जॉब प्रोफाइल की बात करें तो आर्मी में क्लर्क ही है, क्योंकि क्लर्क ऑफिस में भी जाता है तो गॉगल्स वगैरह लगा के बड़ी शान से जाता है, क्योंकि ऑफिशियल जॉब होती है, कोई टेंशन होती नहीं है। ठीक है, तो सबसे पहले मैं क्लर्क पे बात करता हूं प्यारे साथियों। देखिएगा, indian army clerk Bharti process, educational qualification, देखिए आपकी योग्यता क्या होनी चाहिए दोस्तों, आप बारहवीं पास होने चाहिए, साठ परसेंट आपके होने चाहिए इन ऑल सब्जेक्ट, प्रत्येक सब्जेक्ट में सारे सब्जेक्टों को मिलाकर आपके साठ परसेंट होने चाहिए, फर्स्ट डिवीजन आपकी होनी चाहिए। आप चाहे किसी भी सब्जेक्ट से हो, आर्ट से हो, बायो से हो, चाहे आप कॉमर्स से हो, उस बात से कोई मतलब नहीं होता है, लेकिन इंग्लिश में आपके पचास परसेंट नंबर होने जरूर चाहिए। ठीक है दोस्तों, एज साढ़े सत्रह से इक्कीस साल है, जबकि अग्निपथ स्कीम से पहले army gd में केवल साढ़े सत्रह से इक्कीस रहती थी और क्लर्क और टेक्निकल में तेईस तक रहती थी, लेकिन अग्निवीर स्कीम आने से आपकी जो उम्र है साढ़े सत्रह से इक्कीस साल तक मात्र रह गई है। ठीक है साथियों, यहाँ पर दो साल कम कर दी गई है, अब आप इक्कीस तक ही देख पाते हैं क्लर्क की भी भर्ती। ठीक है साथियों, अच्छा अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर प्यारे साथियों किसकी, आ, Indian army Agniveer clerk exam pattern 2024। तो भैया सबसे पहले आपको ऑनलाइन फॉर्म भरने होंगे और ऑनलाइन फॉर्म की हम बात करेंगे साथियों तो आपके फरवरी में ऑनलाइन फॉर्म भरने शुरू हो जाएंगे। रिटन टेस्ट पे मैं आपको पूरा बताऊंगा, ऑनलाइन आपका टेस्ट होगा, फिजिकल बताने वाले हैं प्यारे बच्चों। तो ये आपकी चयन प्रक्रिया है, यानी पहले आपका रिटन एग्जाम होगा, फिर प्यारे बच्चों आपका फिजिकल होगा, फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, फिर यहाँ पे आपका मेडिकल होगा और फिर आपका ज्वाइनिंग लेटर आएगा। ठीक है, और रिटन एग्जाम के बाद में यहाँ पर आपका जो कंप्यूटर है दोस्तों, यहाँ पर होगा आपका एक कंप्यूटर टाइपिंग। क्या दोस्तों, क्या होगा दोस्तों, एक यहाँ पर कंप्यूटर टाइपिंग होगी। पूरी जानकारी मैं आपको डिटेल में आगे देने वाला हूं साथियों। देखिए फिर आ, आपका क्या होगा, इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट होगा, फिजिकल फिटनेस टेस्ट, हाइट आपकी एक सौ बासठ सेंटीमीटर चाहिए। हाइट कितनी चाहिए दोस्तों, एक सौ बासठ। और आपकी योग्यता क्या चाहिए दोस्तों, योग्यता पे मैंने अभी आपको बताया था। तो भाई योग्यता जो ये आपकी बारहवीं पास चाहिए, वो भी फर्स्ट डिवीजन, यहाँ की साठ परसेंट कितने होने चाहिए, साठ परसेंट होने चाहिए सारे सब्जेक्टों में मिला करके। इंग्लिश में पचास परसेंट जरूरी है। अगर आपके उनचास पॉइंट पाँच भी हैं तो भी आप फॉर्म नहीं लगा सकते आर्मी क्लर्क के लिए। ठीक है, तो यहाँ पर ये हो गया आपका। रनिंग होगी आपकी सोलह सौ मीटर की रेस होगी, जो कि आपको पौने छः मिनट में लगभग खत्म कर देनी है।
पुलअप्स होंगी यानी बीम आपको दस लगानी है, और जो आपका पिट है यानी कि गड्ढा होता है, नौ फीट गड्ढा होता है जो आपको कूदना होता है, एक बैलेंसिंग होता है यानी कि जिग जैग जो आपको चलना होता है। ये जो फिजिकल होता है पूरा का पूरा फिजिकल, आर्मी क्लर्क का जो फिजिकल होता है साथियों, ये केवल क्वालिफाइंग नेचर होता है, इसके अंक नहीं जुड़ते, ये केवल आपको पास मात्र करना होता है। ठीक है साथियों, पास मात्र करना होता है। ठीक है, हाँ जी, अभी देखेंगे हम आगे आगे इसमें समझें आप। हाँ, तो मेरा जो अहम बात थी वो मुद्दा यही था कि आपका जो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं इसकी आपके रिटर्न को लेकर के, तो प्यारे साथियों ये आपका पूरा प्रोसेस रहता है किसका, आर्मी में क्लर्क से भर्ती होने के लिए। ठीक है साथियों, सब्जेक्ट पे मैं बात कर लेता हूँ, यानी कि जो आपका टेस्ट होगा वो टेस्ट में आपसे क्या क्या पूछा जाता है, कौन कौन से सब्जेक्ट रहते हैं, क्या क्या आपके क्वेश्चंस कहाँ कहाँ से आते हैं, ये आप देख सकते हैं। ठीक है, देखिए आप ध्यान से, यहाँ आपके जो सब्जेक्ट है जनरल नॉलेज, जनरल नॉलेज के आपके पांच क्वेश्चन आते हैं जो कि बीस नंबर के होते हैं। देखिए एक बात समझ लेना इसमें दोस्तों, पचास क्वेश्चन होते हैं पूरे, टोटल क्वेश्चन कितने होते हैं पचास, और पचास में एक क्वेश्चन कितने का होता है चार का, तो टोटल क्वेश्चन पेपर आपका कितने का होता है दो सौ का होता है। और ठीक है, तो जनरल नॉलेज के कितने हो गए आपके पांच क्वेश्चन, पांच चौके बीस, बीस नंबर के। जनरल साइंस, साइंस के क्वेश्चन आते हैं पांच जो कि कितने बीस नंबर के। और मैथ्स के आपके दोस्तों कितने क्वेश्चन आते हैं दस क्वेश्चन मैथ के आते हैं जो कि चालीस नंबर के बनते हैं। कंप्यूटर साइंस यानी कंप्यूटर के आपके पांच क्वेश्चन आते हैं जो कि आपके बीस नंबर के। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं जो टोटल आपके नंबर हैं ऊपर वाले, यानी टोटल क्वेश्चन आपके जो बनते हैं जनरल नॉलेज के, जनरल साइंस के, मैथ के और कंप्यूटर के पच्चीस क्वेश्चन होते हैं, सौ नंबर के बनते हैं ये। फिर आपका पार्ट टू होता है जो कि इंग्लिश का होता है। इंग्लिश में आपके पच्चीस क्वेश्चन होते हैं और अकेला ही ये कितने का होता है दोस्तों, सौ नंबर का होता है। आर्मी में क्लर्क के लिए सबसे अगर टफ चीज है तो आपका इंग्लिश है। ठीक है, इंग्लिश पार कर लिया आपने तो समझ लो आप क्लर्क बाबू बन गए। दोस्तों यहाँ पे मिनिमम पासिंग मार्क्स जो है आपका इन पार्ट वन बत्तीस नंबर, मेरी बात समझ पा रहे हैं, इन पार्ट वन यानी आपको इसमें पास होने के लिए ये जो आपके general science, general knowledge, maths और कंप्यूटर साइंस है, इनमें सारों में मिला करके आपको बत्तीस नंबर इसमें लाने हैं। और बत्तीस नंबर आपको किसमें लाने हैं, इंग्लिश में भी आपको बत्तीस नंबर लाने हैं, तब आप पास माने जाओगे। चौंसठ नंबर तो आपको लाने ही लाने हैं आगे फिजिकल के लिए जाने के लिए, आगे टाइपिंग टेस्ट में जाने के लिए।
बत्तीस नंबर पर पास होते हैं आप इंग्लिश में, बत्तीस नंबर आपको इन सब में मिला के लाने हैं, चौंसठ नंबर तो आपको लाने ही लाने हैं, ठीक है। मिनिमम एग्रीगेट जो होता है, अगर यहाँ पे हम देखें कि वैसे चौंसठ बनना है, चौंसठ पे आप क्वालिफाई नहीं होगे, ये तो आपका केवल बताया है कि पर सब्जेक्ट आपके इतने होने ही चाहिए, एक दूसरे में चाहे कितने भी हों, आपको 80 मार्क्स लाने हैं। कहने का मतलब अगर इसमें आप 32 ले आए तो दूसरे में आपको 50 चाहिए ही चाहिए, समझ रहे हैं ना। तो आपको ये सोचना है 50 नंबर एक में कोई से में ले आओ या फिर 40-40 ले आओ, कुल मिला करके दोनों में 80 नंबर लाने मिला के जरूरी है, अन्यथा आपका सिलेक्शन नहीं होगा, आप यहीं पर फेल हो जाओगे, आपको टाइपिंग टेस्ट के लिए नहीं बुलाया जाएगा और ना ही दोस्तों फिर आपको आगे की किसी प्रक्रिया में शामिल किया जाएगा, ठीक है। यहाँ सोच रहे होंगे कि सर इसके ऑनलाइन फॉर्म कब आएंगे भाई क्लर्क के लिए। देखो दोस्तों, इसका जो ऑनलाइन फॉर्म है, ठीक है, ऑनलाइन फॉर्म जो इसके भरे जाएंगे आपके फरवरी 2025 में इसके फॉर्म भरे जाएंगे साथियों। और वहीं पर एग्जाम की बात करें तो दोस्तों एग्जाम आपका अप्रैल में हो जाएगा, ठीक है दोस्तों, अप्रैल 2025 में आपका एग्जाम हो जाएगा, ये ध्यान रखना। फिर इसमें आपका क्या होगा, टाइपिंग टेस्ट भी होगा और उसके बाद में फिर आपका एक फिजिकल भी होगा। तो ध्यान रखें, अगर आर्मी क्लर्क में जाना है तो इंग्लिश को कर लीजिएगा मजबूत और जबरदस्त तरीके से अभी से अपनी तैयारी में लग जाइए, क्योंकि आर्मी क्लर्क की जो जॉब है अपने आप में एकदम सही जॉब है, एक नंबर की जॉब है आर्मी क्लर्क की साथियों, ठीक है। जबरदस्त तरीके से अपनी तैयारी करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, किसी भी प्रकार का कोई डाउट है आप हमें बता सकते हैं। नीचे कमेंट में अपनी डेट ऑफ बर्थ लिखना जरूर बिल्कुल ना भूलें।